सुक्मा में जादू दोना की शक में पांच लोगों की हत्या के मामने में मंत्री केदार कश्यप का बड़ा बयान सामने आया है उन्होंने कहा कि जटकल काउं की ये घटना बेहत निंदनी है समाज कभी भी ऐसे तत्वों को माफ नहीं करेगा पुलिस अपनी कारवाई कर रही है मोकी मत्री विष्णो देश साय की सरकार में ऐसे अपराधियों को नहीं बक्षा जाएगा इन पर कड़ी से कड़ी कारवाई की जाएगी केदारकर शेप ने ये भी कहा कि इस घटना में जिन बच्चों के माता पिता की हत्या हुई है अब उनकी जिम्मेदारी सरकार उठाएगी उन्हें पढ़ाया जाएगा अन्नी सुविधायां भी दी जाएगी उनकी पूरी परवरिश का जिम्मा सरकार का होगा बता दे कि सुकमा जिले के इतकल गाव में 15 सितंबर को जादू टोना के शक में हैट कॉंस्टेबल समित उनके पूरे परिवार की हत्या कर दी गए थी इस हत्या कान में हैट कॉंस्टेबल के दो बच्चों की चान बच गए थी सुक्मा जिले के कोंटा छेत्र इतकल में जो घटा घटित हुई वो अत्यंत दुखद है समाज ऐसे चत्तों को कभी भी माप नहीं करेगा और पुलिस प्रसासन अपनी कारवाई कर रही है माननी विशिद्यों साजी की सरकार में ऐसे अपरादियों को कोई सरचर नहीं दिया जाएगा उनके उपर कड़ी शिकड़ी कारवाई होगी और जो बच्चे वहाँ पर अपने परिवार से वंचीत हो गये हैं उनकी पुरी दिख भलकाई जाएगी उनकी सिक्चा दिख्चा उनकी स्वास सक्की चित्ता राजी सरकार करें